Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ दही वड़े की रेसिपी। बनाना सभी को आता है, बट कई बार आप बनाते हो तो छोटी छोटी दिक्कतें हैं, जैसे कि कई बार तो ये फूलते नहीं हैं और फूल भी जाए ना तो अंदर से सॉफ्ट नहीं होते हैं। आप मेरे तरीके से ट्राई करके देखिए, परफेक्ट बनेंगे, अच्छे से फूले फूले बनेंगे और अंदर से एकदम सॉफ्ट और जालीदार बनेंगे। इसके लिए आपको अलग से कोई सोडा वगैरह कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक टिप है जिससे आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। इसे किसी फेस्टिवल पर अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर आपको लेनी है दो कप उड़द की धुली हुई दाल, जिससे आपको अच्छे से वॉश करके ओवरनाइट के लिए सोक करके रखना होगा। ये हुई है, इस तरीके से चेक कर सकते हो आप, दाना आराम से टूट जाता है। और यदि आप ओवरनाइट के लिए ना करें तो चार से पाँच घंटे के लिए आप थोड़ा सा गुनगुने पानी में इसको कर देना, ये हो जाएगी। पानी इसका अलग हमने कर दिया है। और अब आपको इसे पीस कर तैयार करना है। तो यहाँ पर ये मिक्सर जार हमने लिया है और ये दाल हम इसमें डाल देंगे। देखिए, दाल पीसते वक्त थोड़ा बहुत पानी आप डाल सकते हैं, तीन से चार चम्मच या फिर पाँच से छः, इससे ज़्यादा पानी इसमें आप नहीं डालना। पीसने में दिक्कत हो तो फिर एक दो चम्मच और डाल सकते हो, बट इससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर मैं इसको दो पोर्शन में कर देती हूँ और थोड़ा सा पानी इसमें डाल देते हैं और फिर हम इसको पीस कर तैयार कर लेंगे। और बिल्कुल फाइन पेस्ट आपको इसका बनाना है। तो यहाँ पर ना ये फर्स्ट बैच हो गया था, सेकंड भी मैंने वैसे ही इसको पीस कर तैयार कर लिया था। तो यहाँ पर हमारी पूरी दाल पीस कर तैयार हो गई है। इससे इसमें हम निकाल लेते हैं। अच्छा, कई लोग ना उड़द और मूंग की मिक्स करके लेते हैं, ये मत करना, सिर्फ आपको उड़द की दाल ही लेनी है। मूंग की दाल लोगे ना तो फिर ये इतने सॉफ्ट नहीं बनते हैं। और इसमें डाल देना आप थोड़ा सा ये जीरा, और आप चाहें तो इसमें ना अदरक कद्दूकस करके डाल सकते हैं, हलवाई डालते हैं। इसका कोई ऐसे कच्चेपन का टेस्ट नहीं आता है, हल्का सा इसका फ्लेवर आता है जो कि अच्छा लगता है। अब यहाँ पर आपको सिर्फ जीरा और अदरक डालनी है। और उसके बाद में एक बहुत ज़रूरी टिप है कि आपको ना इसे हल्का सा पानी की छींटा लगाना, यानी कि आप पानी ले लेना, पाँच से छः बूंद पानी ले लेना या फिर आधा चम्मच, और इसे जितना आपको अच्छे से हो सके और एक ही डायरेक्शन में आप इसको इस तरीके से फेंटते जाना। ये बहुत मेन टिप रहती है। देखिए, बैटर ना ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, बैटर ठीक होना चाहिए, यानी कि जितना आप बेसन के पकौड़े वगैरह बनाने के लिए घोल बनाते हो ना, उससे तो खैर ये थिक होता है। ज़्यादा थिक मत करना और एकदम पतला मत करना कि आप उसको शेप ही ना दे पाएँ। बट जहाँ पर जैसे जैसे आप इसको फेंटते जाओगे ना, ये और भी ज़्यादा फ्लफ़ी होता जाएगा और कलर भी ना इसका और वाइट होता जाएगा।
स्टार्टिंग से आप देखना हमने दाल कितनी ली थी, जितनी पीस कर वो तैयार हुई थी, और कितनी दाल बाद में जब हम फेंटेंगे ना तो तैयार हो जाएगी। ये देखिए जस्ट डबल हो जाता है। और इस तरीके से लेना और कढ़ाई में आपको ऐसे ही डालना है। और अब हम इसको सेकेंगे तो यहाँ पर ऑयल का जो मेन टेम्परेचर रहता है वो फ्लेम बिल्कुल लो रहती है। आप देखेंगे जैसे ही हमने कढ़ाई में डाला है ना, ये बेस में है और हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। ऑयल को नॉर्मली गर्म करके फ्लेम को थोड़ी देर के लिए बंद कर देना और फिर बाद में ऑन करना जब उसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाए। और जैसे ही आप इसमें डालते जाएंगे ना, हल्के हल्के से बबल्स बनेंगे और एक बार में जितने आ जाए ना उतने आप डाल देना। ये चीज़ें खुद मैंने हलवाई को बनाते हुए देखा है, वो कैसे बनाते हैं। और देखिए एक मेन चीज़, पानी इस तरीके से लेना हल्का सा टिप पर और हल्का सा इसके ऊपर छींटा लगा देना। अब आप देखिए इससे होगा क्या, ये अपने आप ही पलटेंगे, अपने आप ही फूलेंगे। और ये देखिए अपने आप ही ये ऊपर आ गए हैं फूल के। अब मुझे कुछ भी इसको पलटने के बीच में ज़रूरत नहीं है। बहुत मेन चीज़ रहती है। देखिए आपको उड़द की दाल ही लेनी है, उसे अच्छे से पीसना है और अच्छे से उसको फेंटना है। और जब ये हल्का सा सिकना शुरू हो जाए, पानी की छींटा लगा देना और ये अपने आप ही फूल कर इस तरीके से ऊपर आ जाएंगे। ये सारी चीज़ें ना मैंने खुद से देखी हैं जैसे हलवाई करते हैं, तो वो एक दो चीज़ें रहती हैं ना जिससे आपको पता नहीं होता है, आप मिस कर देते हैं, तभी वो बाज़ार जैसे नहीं बन पाते हैं। अब जैसे ही सिकने लगे ना, हल्का सा कलर चेंज हो, फ्लेम को आप मीडियम कर देना और फिर आप इसको अच्छे से सिकने देना। ये आप कितना ही सीख लेना, कलर इसका यही रहेगा। आपने जैसे उसको फेंटा है ना, उससे कलर इसका ऐसा ही रहता है। परफेक्ट फूले फूले गोल गोल dahi vade बन रहे हैं। अब सेकंड बैच भी हम डालेंगे। सेकंड बैच के लिए भी ध्यान रखना, ऑयल गर्म नहीं होना चाहिए। चाहे तो आप गैस को बंद कर दें, वापस से ऑन कर लें और सेम प्रोसेस डालने के बाद में ना तुरंत ही आपको पानी की छींटें लगा देनी है। आप पानी की छींटें लगाए ना तो बस थोड़ा सा आराम से, क्योंकि ऑयल गर्म होता है, हालांकि इतना गर्म नहीं होता है, छींटें आपके ऊपर नहीं आएंगी, बट फिर भी थोड़ा सा आराम से काम करना। तो यहाँ पर हमारा ये सेकंड बैच भी सिककर तैयार हो गया है, एकदम बढ़िया से, जैसे बॉल होती है ना, छोटी छोटी बॉल्स की तरह फूल फूल कर तैयार हुए हैं। और कोई स्पेशल कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल है, इजी है। तो इसी तरीके से हमने ये सभी तैयार कर लिए हैं। अब आपको इसे तैयार कैसे करना है, आगे गर्म पानी लेना है, यानी कि गुनगुने से थोड़ा सा गर्म, उसमें आप नमक डाल देना अच्छी क्वांटिटी में और उसे हल्का सा इस तरीके से आप मिक्स कर देना। और यहाँ पर ये आप अपने वड़े डाल देना इसमें। ये चीज़ ना आप जैसे कि वड़े एक दिन पहले बना के रख लो और जिस दिन आपके घर में कुछ फंक्शन वगैरह रहता है ना, तो वो आप अगले दिन भी भिगो सकते हो आराम से। एक छोटी प्लेट इसके ऊपर रख देना ताकि इसके ऊपर एक हल्का सा प्रेशर रहे, और कोई एक प्लेट और रख देना ताकि इसमें डूबे रहे। तो 20 मिनट के लिए रख देना। यहाँ पर ये है जी हमारी हरी वाली चटनी।
और इसी के साथ में हमने बनाई है इंस्टेंट वाली खट्टी मीठी चटनी, जो कि हम आमचूर पाउडर से बनाते हैं। इसे पूरे साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। और यहाँ पर है जी हल्का थिक क्रीम दही, जिसमें कि क्रीम नहीं है। तो तीनों चीज़ें कैसे तैयार करते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर ये हमारे वड़े भी फूल कर तैयार हो गए हैं, एकदम बढ़िया से फूले फूले दिख रहे हैं। ये आपको कम लग रहे होंगे क्योंकि इसमें से पहले ही बन के पहले ही खाए जा चुके हैं। तो ये मैं आपके आपको बता देती हूँ तैयार कैसे करना है। एक लेना इस तरीके से साइड से ऐसे कर देना, हल्के हाथ से प्रेस करना, ज़्यादा नहीं, इसको तोड़ना नहीं है आपको। एकदम बढ़िया स्पॉन्ज है, ये देख सकते हैं आप, कोई सोडा नहीं, कुछ नहीं, फिर भी एकदम परफेक्ट बनेंगे। बड़े से दही वड़े कैसे बनाने हैं ये प्लेट में आप रख लेना। साइज़ भी अच्छा है तो आप चाहे एक एक करके भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये डाल देते हैं एकदम बढ़िया से क्रीमी थिक दही। यहाँ पर ना ये चाट में ना आप चीज़ें अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसे किसी को खट्टी मीठी चटनी या दही कम ज़्यादा, ये आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको डाल दिया अच्छे से दही। अब डालेंगे ये हरी वाली चटनी। और दही वड़े तो ऐसी चीज़ है वो किसी भी फेस्टिवल पर बन जाते हैं। और ये डाल देंगे हम यहाँ पर ये खट्टी मीठी वाली चटनी। ये वाली चटनी ना हमेशा घर पर रहती है क्योंकि एक तो ख़राब नहीं होती है और ये 10 से 15 मिनट में बन के तैयार हो जाती है, पूरे साल के लिए सही रहती है। सफ़ेद नमक डाल दिया है, यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, साथ में आपको इसमें डालना है चाट मसाला और लास्ट में इसमें डालना है लाल मिर्च पाउडर। ये हमारे दही बड़े की प्लेट तैयार हो गई है। चाहे तो थोड़ा सा अनारदाना ऊपर से आप डाल सकते हैं। और ये dahi vada है, भल्ला पापड़ी बनानी हो ना तो इसी के साथ में आप पापड़ी भी रख सकते हैं, तो आपकी भल्ला पापड़ी चाट हो जाती है। और ये देखिए एकदम परफेक्ट, अंदर से अच्छे से जालीदार है। दही वड़े में आपको क्या चाहिए, अच्छे से फूले हुए बने हुए होने चाहिए और वो अच्छे से सॉफ्ट होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बाहर से सॉफ्ट है अंदर से वो नहीं है। इस तरीके से बनाना एकदम परफेक्ट बनेंगे। ऐसे ही पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलना, ट्राई ज़रूर करना। Thank you.